तो क्या हले दोस्तों आप सभी लोग के मुझे उमीद है कि आप सभी लोग सुरक्षित होंगे और घर पे होंगे और इस लॉक्डाउन का पालन कर रहे होंगे तो आज काफी अच्छी अपडेट निकल कहा रही दोस्तों सावमी की तरफ से सावमी पहली बार अपने सब ब्रैंड रेडमी के अंदर यहां पे पहला बैंड लॉंच करने जा रहा है जाए और आपको कल 3 अप्रियल को उनके लोकल टाइम दो बजे आपको लॉंच होने जा रहा है जिसके कुछ यहां पे rumors, specs यहां पे निकल क्या है और Redmi Band में भी क्या कुछ कमाल की features देखने को मलेंगे वो भी यहां पे निकल क्या है दूसरी वारे में यहां जो बात करते हैं सबस्वेल अगर हम बात करें दूसरो Redmi Band के अंदर और Redmi की आपको branding देखने को मिल रहे है जो काफी अच्छा है इसका look वैसे देखने में तो यहां पे लग रहा है इसमें बताया जारा दूसरो आपको इसमें के अंदर भी आपको AMRA display होने वाला है music player वगरा होगा आपको और कुछ trackers वगेरा होंगे जैसे कि fitness tracker होंगे slip monitoring वगेरा इसके अंदर आपको देखने को मिलेंगे और वहीं बात करें दूसरों Mi Band 5 तो यहीं बताया जारा कल आपको पाज तीन अपरल को यह भी आपको launch होगा और इसमें बताया जारा दूसरों first time आपको NFC का support देखने को मिलेगा outside of China में यानि के अभी तक आपको NFC नहीं मिला करता था लेकिन first time आपको NFC का यहापे support देखने को मिलेगा और जो display होने वाली है वो AMOLED तो होगी लेकिन पिछले वार से थोड़ी ज्यादा बड़ी display होगी इस बार 1.2 आपको इंच के आपे display होने वाली है अभी तक आपको 0.96 इंच के आपको display देखने को मिलेगी आपको first time NFC का support देखने को मिलेगा जो कि एक नया सुधार है Mi Band 5 क के अंदर और यह इंडिया में बताया जारा है मई के महीने में लाउंच होगा क्योंकि अभी lockdown प्रिएड चल सकता है अप्रेल तक इस वएसे लगता है company इसको launch करेगी मई के महीने में इंडिया में और Redmi Band भी इंडिया में आ सकता है ऐसी यहाँ पर उमीद बताई जा रही है वैसे फॉर्ष पोस्टर जो यहाँ पर आउट हुआ है आपको Redmi Band का है Mi Band 5 का कोई भी आपको फॉर्ष पोस्टर या टीजर अभी नहीं आया है बस रूमर है कि Mi Band 5 भी साइथ कल तीन अप्रेल को launch हो सकता है Redmi Band तो कल launch होगा यह confirm है आप फॉर्ष पोस्टर से देख सकता है ल लॉकडाँन का फॉर्ष करिए और घर पे रहे शुरपचित रहे है और हमसे जुड़े रहे हर एक अपडेट के लिए टेक्निलोजी से जुड़े वैसे अभी तो कम आ रही है लेकिन क्योंकि अभी लॉकडाँन चल रहा तो सभी कंप्रेंस सट डाउन इंडिया की तो जो ह जय बारत